Hello everyone, I am Akash Gaur, welcome back to your Indian Medical Lecture. Guys नया टॉपिक लेकर आया आप लोग के लिए Syrup. सारी Syrup डिस्कस करूंगा, क्या होती है, क्या Syrup का काम होता है, क्या उसका कंपोजिशन होता है, क्या उसका यूज़ होता है, कितनी कितनी Syrup कहाँ कहाँ यूज़ की जाती है, कैसे उसका डोज देना है, कौन सी बीमारी में कितना डोज देना है, सारी चीज़ें डिस्कस करूंगा। सबसे पहली जो Syrup हमारी आती है Safi. Safi तो को बहुत पुरानी Syrup है, कोई आज की Syrup नहीं है, कोई आज डेवलप नहीं हुई है, बहुत पहले से ही बनी हुई है, ठीक है। डोज कितनी मात्रा, देखो तीन चीज़ें बताऊंगा, नाम क्या है, कंपोजिशन क्या है, डोज क्या है। जो जो आयुर्वेदिक Syrup आएगी उसके कंपोजिशन में नहीं बता सकता क्योंकि उसमें बहुत सारे कंटेंट होते हैं गाइस, बहुत सारे कंपोजिशन से वो मिलकर बनती है, इसलिए केवल उसकी थोड़ी सी डिटेल डिस्कस करेंगे। पहले नाम पे आती है Safi. इस तरह की कुछ आपको दिखाई देती है Safi syrup. बिफोर लंच, खाली पेट हम इसको ले सकते हैं, ठीक है। लेना कब कब है ये चीज़ ध्यान रखना। बिफोर लंच खाली पेट पाँच एम एल लेना है हमको। आफ्टर लंच खाना खाने के बाद हमको पाँच एम एल लेना है। ड्यूरिंग the night यानी कि टी डी एस इसको लेना होती है। टी डी एस का अर्थ होता है दिन में तीन टाइम, ठीक है। ट्राई, ट्राइस इन अ डे, यानी तीन दिन में तीन बार इसको लेना होती है हमको। एक शीशी सफिशिएंट रहती है व्यक्ति के लिए। बच्चों में भी यूज़ करते हैं, बच्चों के लिए भी काफ़ी इफेक्टिव है। बच्चों में थोड़ी कम मात्रा में देते हैं, ये बहुत ज़्यादा कड़वी होती है, इसलिए इस बच्चों में इसको two point five M L यानी कि ढाई एम एल के समथिंग बच्चों में दी जाती है, ठीक है। I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। नाम क्या है, Safi syrup है। कब कब देना है, सुबह खाली पेट देना है, फिर लंच के बाद देना है, फिर रात में सोते समय, ठीक है। मॉर्निंग में, दोपहर में और रात में। यूज़ ये क्या करती है, ब्लड प्योरिटी, ठीक है। Safi मतलब साफ करने का काम करती है, खून को साफ करने का काम करती है। अब खून को साफ मतलब यदि ब्लड में कोई बैक्टीरिया वगैरह है तब भी उसको साफ कर देगी, किल कर देगी, और भी बहुत तरह की सफाई करती है। एक ने यदि आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा मुहासे वगैरह हो रहे हो, मुहासों में भी बहुत बार कारगर सिद्ध होती है ये दवाई Safi, ठीक है। फीवर, यदि किसी को हाई ग्रेड फीवर रहता है ना, बुखार वगैरह आता, तो इसको दिया जाता है, ठीक है। बहुत ज़्यादा कड़वी होती है, इसको देने के कुछ ही घंटों में फीवर आपका रिलीफ हो जाता है। हालांकि एलोपैथिक के मुकाबले अगर इसकी बात करूंगा तो थोड़ा स्लो असर करती है, पर इफेक्टिव है। दूसरी चीज़ ये है कि हमें कोई साइड इफेक्ट नहीं करती, कोई नुकसान भी नहीं करती ये दवाई, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें होती है इसमें, मुलेठी होती है, मुलेठी के अलावा नीम होती है, तुलसी होती है, और कुछ फ्रूट्स वगैरह का, अदरक वगैरह का इस्तेमाल किया जाता है। बहुत सारे डिटॉक्स लिखा हुआ है, देख सकते हो आप लोग यहाँ पर डिटॉक्स ये लिखा हुआ है, डिटॉक्स। डिटॉक्स का internal detox formula. Internal detox मतलब आंतरिक बॉडी को डिटॉक्स कर देती है, बैक्टीरिया वायरस जो भी रहते हैं उनको इनएक्टिव कर देती है। बहुत अच्छी Syrup ये होती है जो Safi, इसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट Syrup के ऊपर हम लोग पढ़ते हैं नेक्स्ट Syrup का नाम है Liv52. ठीक है, हिमालय कंपनी के द्वारा बनाई जाती है, ये भी आयुर्वेदिक Syrup है, इसमें बहुत सारे आयुर्वेदिक कंपोनेंट होते हैं। कब कब लेनी होती है? बिफोर लंच, लंच के बाद और नाइट में। सुबह खाली पेट, खाना खाने के बाद ये पाँच पाँच एम एल व्यक्ति, जो एडल्ट व्यक्ति, बड़े व्यक्ति रहते हैं, उनको पाँच एम एल दे सकते हैं। बच्चों में दिन में दो ही बार देना है और ढाई एम एल देना है, ठीक है। दिन में ढाई एम एल सुबह और ढाई एम एल रात में। क्लियर है? देते कब है? देखो गाइस, जो Liv52 syrup होती है ये जॉन्डिस यानी कि लीवर के ऊपर काम करती है। लीवर से जुड़ी हुई बहुत सारी समस्याएं होती है, लीवर से जुड़ी हुई समस्याओं में हम लोग इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे कि जॉन्डिस, यदि किसी व्यक्ति को पीलिया वगैरह हो गया हो तब भी हम इसको देते हैं। डाइजेशन, यदि किसी का पाचन ठीक से नहीं हो रहा हो, लीवर की वजह से ठीक से उसको बाइल जूस नहीं मिल पा रहा हो, लीवर से जुड़ी हुई अगर कोई समस्या है तो बहुत इफेक्टिव है। इम्प्रूव एपेप्टाइट, भूख को बढ़ा देना, ठीक है, ये भूख को भी बढ़ा देती है। किसी को ऐसा रहता है ना, जब भूख नहीं लगती है, खाना नहीं खिलता है, खाना कम खिलता है, ठीक से नहीं खिल पाता, गर्मियों में अक्सर देखा जाता है, तो ये इम्प्रूव एपेप्टाइट, भूख को बढ़ाती है, खाने को इम्प्रूव करती है। ऑल लीवर प्रॉब्लम, लीवर से जुड़ी हुई लगभग सभी समस्याओं में इस Syrup का इस्तेमाल किया जाता है, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है। चीज़ ध्यान रखना, Liv52 के नाम से मार्केट में हिमालय कंपनी के द्वारा बनाई जाती है। मेनली लीवर से जुड़ी हुई समस्याओं के लिए यूज़ करते हैं। जॉन्डिस, डाइजेशन, इंप्रूव एपेटाइट और लीवर प्रॉब्लम्स। क्लियर है? आगे बढ़ता हूँ नेक्स्ट Syrup के ऊपर। नेक्स्ट और सबसे ज़्यादा प्रचलित, सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली Syrup डाइजीन। ये Digene syrup होती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। कंपोजिशन, Digene syrup में क्या-क्या पाया जाता है वो समझो। अमोनियम हाइड्रोक्साइड, अमोनियम हाइड्रोक्साइड उसका जो कंपोजिशन है ना, मैं वो आपको बता रहा हूँ। अमोनियम हाइड्रोक्साइड होता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है और सोडियम होता है। इसमें एक दो कंपोनेंट और पाए जाते हैं, बट मैंने आपको जो मेन इंपॉर्टेंट एक खास चीज़ें है उसके बारे में ही डिस्कस करूंगा, ठीक है। लिखा हुआ है जैसे कि एंटासिड, एंटासिड का मतलब होता है गैस को, एसिड को कम करना, गैस को कम करना, उसे एंटासिड कहते हैं, ठीक है। तो नाम क्या है, Digene syrup है। इसके अंदर क्या क्या पाया जाता है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और सोडियम इसके अंदर पाया जाता है। डोज कितनी मात्रा में व्यक्ति को देना चाहिए ये हमें, इन एडल्ट, बच, एडल्ट व्यक्ति की बात करेंगे तो 10 एम एल बी डी दिन में दो बार, दो चम्मच या दो ढक्कन से नाप के ले सकते हो। इसके ढक्कन है, दो ढक्कन या दो चम्मच, पोहे की चम्मच से दो चम्मच आप पी सकते हो सुबह खाली पेट में, ठीक है। और एक रात में सोते टाइम खाना खाने से पहले, खाना खाने से पहले आपको लेना होती है इसको, ठीक है। चिल्ड्रन, यदि बच्चों में बात करो तो गाइस पाँच एम एल ही देना है, दिन में दो बार ही देना है, ठीक है। एडल्ट व्यक्ति इसको तीन बार भी ले सकता है, यदि उसको ज़्यादा एंटासिड हो रहा हो, ज़्यादा एसिड बन रहा हो, पेट में ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही हो, तो दिन में तीन बार भी ले सकता है इसको हल्क।
बच्चों में अगर ज़्यादा देंगे तो सेडेटिव हो जाती है, बच्चों को नींद वींद आने लगती है, इसे देखा गया है, बट कोई प्रॉब्लम नहीं रहती। दिन में बीडी आप दे सकते हो बच्चों को पाँच एम एल। चिल्ड्रंस की बात कर रहा हूँ मैं, मैं जो न्यू बॉर्न बेबी रहते हैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ। चिल्ड्रंस और छोटे बच्चों में बहुत अंतर होता है, ठीक है। चिल्ड्रंस वो होते हैं जो चल फिर सकते, दौड़ सकते, खेल सकते, बोल सकते, रोटी खा सकते, ऐसे बच्चों को चिल्ड्रंस कहा जाता है, ठीक है। चिल्ड्रंस और उसमें अंतर समझना, चिल्ड्रंस में पाँच एम एल यूज। इनडाइजेशन, यदि किसी का खाना ठीक से नहीं पच रहा हो तब भी हम इसको देते। किसी किसी को बहुत ज़्यादा जलन पेट में हो रही हो तब दे सकते। गैस, एसिडिटी, गैस हो रही हो, बहुत ज़्यादा एसिडिटी हो रही हो, हार्ट बन रहा है, छाती में ऐसे जलन जलन टाइप की लग रही हो, स्टमक में यदि आपको अल्सर हो गए हो, इस सारी कंडीशन में हम लोग पेट की समस्याओं के लिए बहुत इफेक्टिव है। नंबर वन Syrup आती है, सबसे ज़्यादा डॉक्टर जो रहते हैं वो इसी को यूज़ करते हैं, ठीक है। I hope कि आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी। नाम डाइजीन है, कंपोजिशन इसमें ammonium hydroxide, magnesium hydroxide, sodium पाया जाता है। बच्चों में इसको पाँच एम एल ही देना होता है, दिन में दो बार। एडल्ट इसको तीन बार भी ले सकते हैं, ज़्यादा समस्या होने पर। सुबह खाली पेट लेना है दो चम्मच। अच्छा, बहुत सारे मैसेज ये करते कितने समय तक लेना है, भैया एक शीशी आप पूरी पियो, एक शीशी जो ली है आपने पूरी लो उसको, ठीक है। कितने दिन चलती है वो एक अलग बात है, एक शीशी को पूरा पीना है। उसके बाद भी यदि आपको प्रॉब्लम है तो आप एक बार डॉक्टर को दिखा लो और पूछ लो कि भैया हम इसको कंटिन्यू कर सकते हैं या नहीं कर सकते, फिर आप इसको स्टॉप कर दो। मेरे अकॉर्डिंग एक Syrup is a sufficient. बीच में भी अगर आपको कंफर्टेबल लगता है तो इसको आप बंद कर सकते हो, ठीक है, पर डोज पूरा लेना, एक शीशी आपको पीना है, ठीक है। नेक्स्ट जो Syrup पे बताऊं, नेरी, ये अमृत है। एक चीज ध्यान रखना, नेरी is a अमृत। अमृत क्यों बोल रहा हूँ भैया, बहुत ज़्यादा इसमें आयुर्वेदिक कंपोनेंट होते हैं और किडनी के लिए ये जीवन दान होती है, किडनी को जन्म देती है, एक तरह से किडनी को ना, मरी हुई किडनी को भी जिंदा कर देती है। ये तो एक मुहावरा मैं आपको बोल रहा हूँ, बाकी पर किडनी की डिसीज के लिए इतनी ज़्यादा इफेक्टिव होगा इस Neeri syrup. मार्केट में नेरी के नाम से आपको मिलेगी, आयुर्वेदिक है तो, तो कंपोजिशन में बताना इम्पॉसिबल है। एडल्ट, यदि एडल्ट में बात करूँ तो 10 एम एल बीडी दिन में दो बार देना है, यानी कि दो चम्मच सुबह और दो चम्मच शाम को खाना खाने के बाद इसको लेना होती है, ठीक है। बच्चों में भी दे सकते हो, यानी कि चिल्ड्रंस वाले बच्चों में पाँच एम एल सुबह, पाँच एम एल शाम को। यदि बच्चों को यूटी, बहुत सारे बच्चों में क्या होता है, यूटीआई हो जाता है, यूरिन में इन्फेक्शन हो गया, ब्लेडर में इन्फेक्शन हो गया, उनको बच्चों को बाथरूम में जलन होने लगती है, एडल्ट में भी होता है, ठीक है। किडनी स्टोन, यदि पेट में पथरी बन गई हो तब भी इसको देते हैं। यूटीआई, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, चाहे ब्लेडर में इन्फेक्शन हो, चाहे किडनी में इन्फेक्शन हो, चाहे यूरेटर में इन्फेक्शन हो, चाहे यूरेथ्रा में इन्फेक्शन हो, इसको देते हैं। किडनी की सभी डिसीज में बहुत ज़्यादा कारगर सिद्ध होती है, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव ये मेडिसिन होती है, दवाई होती है। गाइस Neeri syrup याद रखना, स्क्रीनशॉट ले लो चाहे, बहुत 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 ज़्यादा मोस्ट Important Syrup है ये। Neeri syrup के नाम से मार्केट में मिलती है।
ठीक है, किडनी के लिए सबसे इफेक्टिव मेडिसिन है। ठीक है, आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट जो आती है आपकी जिंकोविट। थोड़ा सा इसको वन मिनट, थोड़ा सा ये है ना टाइपिंग में थोड़ा सा इधर कट गया है, बट आप समझ जाना। जिंकोविट Syrup का नाम होता है Zincovit. ये Multivitamin syrup होती है एडल्ट, यानी कि एडल्ट में 10 एम एल दिन में दो बार लेना चाहिए, बच्चों में 5 एम एल दो बार देना चाहिए। ठीक है, इंक्रीज इम्यूनिटी, ये हमारी प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। इस तरह की आपकी शीशी आपको मार्केट में मिलती है जिंकोविट करके। ठीक है, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। इसमें पाइनएप्पल फ्लेवर में भी मिलती है और भी बहुत सारे फ्लेवर में आपको मिल जाती है, आपकी इंप्रूव इम्यूनिटी को बढ़ाती है। नेक्स्ट जो Syrup आती है हमारी Dexorange. Dexorange Syrup क्या करती है, ये जो Dexorange Syrup, इस पहले इसका कंपोजिशन समझ लो। फेरी, फेरिक अमोनियम साइट्रेट, इसमें फेरिक अमोनियम साइट्रेट पाया जाता है, साइनोकोबालामिन पाया जाता है, फोलिक एसिड पाया जाता है। ये क्या होता है, ये ब्लड से जुड़ी हुई समस्या, यानी कि खून कम हो गया हो तो खून को बढ़ा देगी, हीमोग्लोबिन को बढ़ा देगी, आरबीसी को बढ़ा देगी। देना कितना है, देखो एडल्ट, यदि एडल्ट की बात करूँ तो पाँच एम एल बीडी दिन में दो बार ही देना है, सुबह पाँच एम एल, शाम को पाँच एम एल, खाना खाने के बाद में इसको लेना होता है। बच्चों में भी पाँच एम एल दे सकते हो आप सुबह और शाम को खाना खाने के बाद, यानी कि चिल्ड्रंस वाले बच्चों में। ठीक है, अब ये जो Dexorange Syrup है ना गाइस, बहुत इफेक्टिव है। बच्चों को एनीमिया हो जाता है, कोई बच्चा बहुत ज़्यादा कुपोषित रह गया, कुपोषण हो गया हो, खून की कमी है, कुपोषण है, सूखी चमड़ी है, तब हम इस Syrup को डॉक्टर सजेस्ट करता है। लो हीमोग्लोबिन यदि किसी का कम है, प्रेगनेंसी में इसको खास करके गायनेकोलॉजिस्ट सजेस्ट करते हैं। किसी व्यक्ति लेडीज है उसका हीमोग्लोबिन कम हो जाता है प्रेगनेंसी में, पता होगा आपको, उस कंडीशन में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव शीशी होती है, Important Syrup है ये। खून की कमी होने पर एनीमिया में, कुपोषण में इसको हम लोग बच्चों को भी दे सकते हैं, एडल्ट को भी दे सकते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। Ferrous ferric ferric ammonium citrate, cyanocobalamin और फोलिक एसिड ये इसके अंदर पाया जाता है। आगे बढ़ता हूँ नेक्स्ट, आरबीटोन। आरबीटोन भी खून बढ़ाने का ही काम करते हैं, ये भी उसका ही सब्सटीट्यूट है। इसमें आयरन पाया जाता है, विटामिन बी ट्वेल्व पाया जाता है और फोलिक है। आप याद रखना विटामिन बी ट्वेल्व बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है आपके ब्लड को इंक्रीमेंट करने में, याद ये चीज ध्यान रखना आपने। ठीक है, आरबीटोन के नाम से इस तरह की शीशी आपको मार्केट में मिलेगी। ये Syrup आयरन देना कितनी है, एडल्ट में पाँच एम एल दिन में दो बार, बच्चों में पाँच एम एल दिन में दो बार खाना खाने के बाद। ठीक है, खून की कमी हो जाने पर लो हीमोग्लोबिन, कुपोषण हो गया, कुपोषण में दे दी, लो हीमोग्लोबिन हो गया तो दे दी, इन अवस्थाओं में हम लोग इस Syrup का यूज करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये Syrup भी, आप लोग माइंड में रखना इसको अच्छे से, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट आती है हमारी Aristozyme, अब ये Aristozyme क्या है? Aristozyme पाइनएप्पल ये दिखा हुआ पाइनएप्पल फ्लेवर में डाइजेशन के लिए हम लोग इसको मेनली यूज़ करते हैं, ठीक है। इसके अंदर क्या पाया जाता है? पेप्सिन। पेप्सिन पता है डाइजेस्टिव एंजाइम होता है, आप लोग को पता होना चाहिए। एग एल्ब्यूमिन, इसमें अंडे का एल्ब्यूमिन भी होता है, एग एल्ब्यूमिन। कुक्ड स्टार्च, पका हुआ स्टार्च भी इसमें पाया जाता है। कब यूज होती है? हार्ट बर्न, यदि आपको छाती में बहुत जलन होती हो, ठीक है। इनडाइजेशन, यदि आपका खाना नहीं पचता हो, बार बार आपको खाने का ऐसा खट्टा खट्टा हो जाता हो, गैस पेट में बहुत ज़्यादा फूल गया हो, गैस यदि बनी हो, तभी Syrup का यूज़ करते हैं, ठीक है। कब देनी है भैया? एक Syrup सफिशिएंट रहती है। एक Syrup एडल्ट में पाँच एम एल दिन में दो बार खाना खाने के एक पहले देना होती है और एक रात में लेना होती है, ठीक है। बच्चों में भी आप, बच्चों में थोड़ा कम देना है, 2.5 एम एल के समथिंग इसको देना होती है। सुबह खाली पेट दे सकते हो, अच्छा इफेक्ट करेगी, पेट में जलन नहीं होगी, आपको इजीली इसको बहुत जल्दी रिलीफ हो जाएगा। डाइजेस्ट, डाइजेशन Syrup होती है, डाइजेस्टिव एंजाइम्स इसके अंदर पाए जाते हैं, यानी कि पेप्सिन। इसमें कुछ और कंपोनेंट है बट जो मेन मेन में था पेप्सिन, एक एल्ब्यूमिन, कुक्ड स्टार्च, ये मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। नेक्स्ट मैं आगे बढ़ता हूँ यहाँ से। नेक्स्ट जो Syrup आती है Cypon. Cypon syrup भी बहुत इफेक्टिव और बहुत इंपॉर्टेंट Syrup है। इसमें अंदर पाया जाता है साइप्रो हेप्टाडिन, ठीक है, सिप्रोहेप्टाडिन इसके अंदर पाया जाता है, सोर्बिटोल इसके अंदर पाया जाता है, ट्राइको ट्राइकोलिन इसके अंदर पाया जाता है। ये कुछ इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है जो आपको माइंड में रखना होगा। एडल्ट बच्चों में इसको पाँच एम एल दिन में दो बार देना है और बच्चों एडल्ट, एडल्ट के अंदर मैंने कि जो एडल्ट होते हैं उनके दो बार देना है, बच्चों के अंदर इसको 2.5 एम एल दिन में दो बार देना है, यानी कि ढाई एम एल के समथिंग इसको दिया जाता है। कब यूज होती है? इंक्रीज एपेप्टाइट, खाने को भूख को बढ़ाने के लिए, इंक्रीज वेट, वजन को बढ़ाने में, जब खाना ज़्यादा खाएंगे भूख ज़्यादा बढ़ेगी तो वजन ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। माल न्यूट्रिशन, यदि कोई बच्चा बहुत ज़्यादा कुपोषित है तब भी इसको दे सकते हैं, माल न्यूट्रिशन की कंडीशन। Cypon syrup बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, इसको for watching your Indian Medical Lecture. I hope कि आपको गाइस इतनी Syrup के बारे में समझ में आया होगा। और भी मेरे चैनल पे मेडिसिन इंजेक्शन कितने होते हैं, कैसे होते हैं, Emergency medicine, बायोमेडिकल वेस्ट और आपके सिलेबस से रिलेटेड सारी चीज़ें डली हुई है। एक बार चैनल विजिट करके देखो। Thank you.